ओम नमः शिवाय। स्वागत है आप सभी का मेरे Bhakti Bhavna YouTube Channel पर। दोस्तों, आज मैं आपको hariyali Teej से संबंधित जानकारी दे रहा हूँ। hariyali Teej पर बन रहा है महाशुभ संयोग। कई राशियों को मिलेगा पुत्र प्राप्ति का, धन प्राप्ति का व महिलाओं को मिलेगा अटल सौभाग्य प्राप्ति का वरदान। hariyali Teej का क्या महत्व है, किस प्रकार से पूजन किया जाता है, कौन से उपाय करने, ये संपूर्ण जानकारी आपको इस वीडियो के माध्यम से प्राप्त होगी। हर साल सावन महीने में hariyali Teej का त्यौहार पड़ता है। इस त्यौहार पर महिलाएं व्रत रखती हैं और अपने पति की लंबी उम्र की कामना करती हैं। सुहागनों के लिए ये व्रत काफ़ी विशेष पर्व होता है। इस दिन निर्जल व्रत रखने से परिवार में काफ़ी ज़्यादा खुशहाली आती है। सुहागनों के अलावा अविवाहित कन्याओं के लिए भी ये दिन काफ़ी महत्वपूर्ण होता है। अगर आपकी शादी विवाह में भी दिक्कतें आ रही हैं तो आपको यह उपाय जरूर करने चाहिए। साथ ही पुत्र प्राप्ति के लिए भी आप इस दिन उपाय कर सकते हैं। hariyali Teej का जो पर्व होता है सुहागन महिलाओं के लिए जिस प्रकार से करवा चौथ का व्रत होता है उसी प्रकार से यह पर्व भी होता है। इस दिन महिलाओं को कुछ बातों का विशेष रूप से ध्यान रखना चाहिए। hariyali Teej का जो पर्व है सुहाग का पर्व है, इसलिए इस दिन हरी चूड़ी, हरे रंग के कपड़े जरूर धारण करने चाहिए। लेकिन भूल करके भी इस दिन सफ़ेद या काले रंग के वस्त्रों का प्रयोग बिल्कुल नहीं करना चाहिए। इस दिन अपनी सुहाग की चीज़ कभी किसी को शेयर नहीं करनी चाहिए। महिलाओं को विशेष रूप से ध्यान रखना चाहिए। इस दिन माता पार्वती और भगवान शिव से अगर पुत्र प्राप्ति के लिए, सुखी गृहस्थ जीवन के लिए प्रार्थना करते हैं तो आपके गृहस्थ जीवन में अनेक प्रकार की खुशियाँ आएंगी। इस दिन सिंदूर का विशेष महत्व होता है। महिलाओं को माता पार्वती के सामने सिंदूर और मंगलसूत्र जरूर थोड़ी देर के लिए रखना चाहिए और अटल सौभाग्य प्राप्ति के लिए माता पार्वती से प्रार्थना करनी है, वरदान मांगना है। उसके बाद में अपने पति के हाथ से मंगलसूत्र पहने और सिंदूर भी लगवाएं। इससे आपको बहुत बड़ा लाभ मिलेगा। आपके पति पर कभी कोई कष्ट नहीं आएगा। अगर आपकी शादी में बाधा आ रही है तो इस दिन आप निर्जल व्रत रखें और विधि विधान से माता पार्वती और भगवान भोलेनाथ की पूजा करें। hariyali Teej के दिन कपड़ों का विशेष ध्यान रखें। ध्यान रखें कि इस दिन हरा कपड़ा पहनना काफ़ी शुभ होता है। जिन कन्याओं की शादी में अड़चनें आ रही हैं वो इस दिन हरा वस्त्र धारण करें, माता पार्वती को लाल चुनरी अर्पण करें। इसके अलावा माता पार्वती के सामने घी का दीपक जलाकर पूजा अर्चना करें। वास्तुशास्त्र की माने तो इस दिन आपको बहुत बड़ा लाभ मिलता है। इस दिन पूजा करने का विशेष योग होता है। hariyali Teej के व्रत को लेकर कई धार्मिक मान्यताएं हैं। इसे लेकर कहा जाता है कि भोलेनाथ से विवाह करने के लिए माता पार्वती ने कठोर तप किया था। उनकी तपस्या से प्रसन्न होकर भगवान शिव ने माता पार्वती को पत्नी के रूप में स्वीकार किया था, जिस वजह से hariyali Teej का पर्व मनाया जाता है।
मान्यता है कि इस दिन अगर आप भगवान शिव की पूजा करते हैं तो आपकी मनोकामना अवश्य पूरी होगी। सबसे पहला उपाय, hariyali Teej वाले दिन ग्यारह बेलपत्र आपको लेने हैं, एक धतूरे का फल ले लें। ग्यारह बेलपत्रों पर आपको ओम नमः शिवाय या श्री राम लिखना है और यह बेलपत्र शिवलिंग पर समर्पित कर देने हैं, क्योंकि इससे भोलेनाथ प्रसन्न होते हैं और मनवांछित फल प्रदान करते हैं। इस दिन एक मुट्ठी चावल, साबुत खंडित चावल ना हो, साबुत चावल के दाने लेकर के भगवान शिव को समर्पित कर दे। एक मुट्ठी चावल लेकर के भगवान शिव को समर्पित कर देने चाहिए, इससे मनोकामना पूरी हो जाती है। शास्त्रों में कहा गया है कि hariyali Teej वाले दिन चौमुखी दीपक भगवान शिव और माता पार्वती के सामने जलाना चाहिए। चौमुखी दीपक का विशेष महत्व होता है। अगर प्रदोष काल में कथा सुनते समय आप चौमुखी दीपक भगवान के सामने जला देते हैं और फिर आप सुखी गृहस्थ जीवन के लिए व पुत्र धन प्राप्ति के लिए, शीघ्र विवाह के लिए, बिजनेस में बढ़ोतरी के लिए प्रार्थना करते हैं तो आपकी मनोकामना अवश्य पूरी होगी। आज के दिन भगवान शिव से आप जो भी मांगेंगे, जैसे भी मांगेंगे, आपकी प्रत्येक मनोकामना पूरी करेंगे, क्योंकि आज के दिन भगवान शिव ने वरदान दिया है। hariyali Teej वाले दिन जो महिलाएं भगवान शिव से जो भी वरदान मांगती हैं, भगवान शिव उनकी प्रत्येक मनोकामना पूरी करते हैं। hariyali Teej के दिन भगवान शिव की पूजा के साथ साथ माता पार्वती का पूजन भी करें। साथ ही hariyali Teej वाले दिन पीपल वृक्ष के नीचे दीपक जला करके आपको परिक्रमा करनी है। पीपल वृक्ष के नीचे दीपक जला करके आपको सात परिक्रमा करें। एक धागा लेकर के सात बार आपको पीपल वृक्ष से लपेट देना है। इससे आपकी मनोकामना अवश्य पूरी होगी। hariyali Teej वाले दिन कई राशियों का योग बहुत ही अच्छा बन रहा है। hariyali Teej वाले दिन महिलाओं को सुहाग की सामग्री अपने बड़े बुजुर्ग महिलाओं को देनी चाहिए जो सुहागिन हो। साथ ही माता पार्वती के सामने सुहाग की सामग्री अर्पित करनी चाहिए। कभी किसी से अपशब्द ना बोलें और इस दिन तो खासकर महिलाओं को ध्यान रखना चाहिए, किसी से भी क्रोधपूर्ण व्यवहार नहीं करना है, कोई अपशब्द नहीं बोलना है। hariyali Teej वाले दिन गौमाता की पूजा जरूर करें। साथ ही सोलह श्रृंगार, ब्लाउज, साड़ी, दक्षिणा रख करके दान करें। इस दिन तामसिक भोजन घर में कोई भी ना करे, इस बात का विशेष रूप से ध्यान रखें। ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप करते रहें। इस दिन महिलाओं को अटल सौभाग्य प्राप्ति व पुत्र प्राप्ति का वरदान मिलेगा। कौन कौन सी राशियां इस दिन बेहद ही भाग्यशाली हैं, उनकी जानकारी मैं आपको दे रहा हूं। दोस्तों, सबसे पहली जो राशि है वह है मेष राशि। मेष राशि इस दिन बेहद ही भाग्यशाली रहने वाली है। मेष राशि वालों को विशेष लाभ मिलेगा, आपकी मनोकामना पूरी होगी, आपके जीवन में चल रहे सारे कष्ट और परेशानियां दूर हो जाएंगी।
दोस्तों, आज के दिन मेष राशि वाली महिलाओं को अखंड सौभाग्य प्राप्ति व पुत्र प्राप्ति का वरदान प्राप्त होगा। दूसरी है वृषभ राशि की महिलाएं। इस दिन वृषभ राशि की महिलाएं बेहद ही भाग्यशाली रहने वाली हैं। वृषभ राशि की महिलाओं को पुत्र धन प्राप्ति व शीघ्र विवाह के योग का आशीर्वाद प्राप्त होगा। जिन लड़कियों की शादी में अड़चन आ रही है, लड़कों की शादी में अड़चन आ रही है, उनको इस दिन भगवान शिव का आशीर्वाद प्राप्त होगा। वृषभ राशि के स्त्री पुरुषों को, साथ ही कुंवारी कन्याओं को भी शीघ्र ही वर प्राप्ति का आशीर्वाद प्राप्त होगा। अगली जो राशि है वह है मिथुन राशि। इस दिन बेहद ही भाग्यशाली रहने वाली है। मिथुन राशि के अलावा इस दिन सिंह राशि, साथ ही कन्या राशि, तुला राशि, वृश्चिक राशि, धनु राशि, कुंभ राशि, मीन राशि, ये राशियां हैं जो इस दिन बेहद ही भाग्यशाली रहने वाली हैं। इन राशि वालों पर महाकाल भोलेनाथ की विशेष रूप से कृपा रहने वाली है। बाकी सभी राशि वाले इस दिन उपाय करें, सभी राशि वालों की मनोकामना पूरी होगी, क्योंकि इस दिन का जो दिन है ये बहुत बड़ा दिन माना जाता है। इस दिन जो महिलाएं पूरे श्रद्धा के साथ में, पूरे नियम के साथ में व्रत रखती हैं, उनके ऊपर सदा ही माता पार्वती का और भगवान शिव का आशीर्वाद बना रहता है। मुझे उम्मीद है आपको ये जानकारी बहुत ही अच्छी लगी होगी। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही कमेंट में ओम नमः शिवाय, हर हर महादेव जरूर लिखें। इससे भगवान आपकी हर मनोकामना पूरी करेंगे। आज का जो दिन होता है यानी hariyali Teej का जो दिन होता है, बहुत बड़ा दिन होता है। ओम नमः शिवाय।